मैं Saurabh KOHLI आपका हार्दिक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? आई होप आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। बच्चों, मैं आज आपसे चर्चा करने आया हूं worksheet no 38 की। डेट है 4 March 2022। पठन अभियान के तहत एस सी ई आर टी द्वारा भेजी जा रही worksheet की हिंदी में चर्चा करेंगे। मैथ्स की worksheet है और English में अलग सर से हम चर्चा करेंगे। पुस्तक मेले की सैर, इधर अपने टीचर का नाम लिखें, इधर आप अपना नाम लिखें। चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले जो कोई भी हमारे चैनल के साथ नया जुड़ा हो, आप इस चैनल को subscribe कर दें और बेल वाले बटन को जरूर प्रेस कर दें और अपने दोस्तों के साथ इस चैनल के बारे में शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। पुस्तक मेले की सैर। मोहित और उसके दोस्त विश्व पुस्तक मेला घूमने गए। विश्व पुस्तक मेला बच्चों कहाँ लगता है? दिल्ली में, प्रगति मैदान में। उन्होंने वहाँ विभिन्न बुक स्टॉल देखे। आइए आर एन प्रकाशन की पुस्तकों की सूची के एक भाग को देखें। उन्होंने आर एन प्रकाशन की सूची, पुस्तकों की सूची देखी। अब देखिए, बुद्धिमान बीरबल कितने रुपए? अंकित मूल्य था बीस रुपए, छूट दी गई पाँच रुपये नब्बे पैसे। क्रय मूल्य क्या है? चौदह रुपये पॉइंट दस। यानी कि उदाहरण के रूप में हम बताएं तो अंकित को जो मूल्य बीस रुपये लिखा गया था उसमें से पाँच रुपये नब्बे पैसे की छूट मिली, तो वो उसे वो बुक मिली चौदह रुपये दस पैसे की। ठीक है बच्चों, अब सेकंड में देखें सुरीला तानसेन। सुरीला जो तानसेन है 65 इस पे एमआरपी लिखा हुआ था, उसका मूल्य दस तेरह रुपये दस पैसे की छूट मिली, तो ये बुक उसको कितने रुपए की पड़ी? 51.90 की। ठीक है बच्चों, तीसरी है रंग बिरंगी कविताएं, जिसपे अमाउंट लिखा गया था 130 और उसका क्रय मूल्य बता रखा है एक सौ पाँच रुपये साठ पैसे, मतलब उसको जो मिली, यानी कि इसमें से कितना उसको डिस्काउंट मिला वो हमें निकालना है। वो डिस्काउंट हमें कैसे पता लगेगा कि एक सौ पाँच रुपये जो हमें मिला है उसमें से कितना बचा, जो उसका वो मूल्य निकल आएगा। तो रंग बिरंगी पुस्तकों के लिए हम यहाँ लिखेंगे चौबीस रुपये चालीस पैसे। अगर हम इन दोनों को, इसको और इसको प्लस करेंगे तो ये अमाउंट, मतलब माइनस करेंगे तो ये अमाउंट आ जाएगा। 130 में से चौबीस रुपये चालीस पैसे माइनस करेंगे तो एक सौ पाँच रुपये साठ पैसे आ जाएंगे। अब जानवरों की पाठशाला पुस्तक 95 रुपीज़ इसका अमाउंट दे रखा था। अब हम जो छूट मिली सात रुपये अस्सी पैसे मिली, तो वो कितने का अमाउंट हो गया फिर?
ये अमाउंट हो गया एट्टी सेवन रुपीज़ ट्वेंटी पैसा। सात रुपये अस्सी पैसे की छूट मिलेगी पचानवे रुपये में तो सतासी रुपये बीस पैसा हो जाएगा। अब योग की किताब थी एक, जिस पे चालीस रुपये रेट लिखा गया था, लेकिन जो हमें पड़ी पैंतीस रुपये पचास पैसे की पड़ी, यानी कि छूट कितने की मिली ये हम निकालेंगे। इसमें जो छूट मिली हमें बच्चों पच्चीस, ये जो छूट हमें मिली है इसमें चार रुपये पचास पैसे की, ठीक है। चालीस रुपये में चार रुपये पचास पैसे हटा देंगे तो इतने की हमें पड़ेगी। आगे देखें बच्चों, धरती गोल है पुस्तक डेढ़ सौ रुपये की थी और इसमें से कितने रुपए हमें छूट मिली ताकि ये एक सौ पच्चीस रुपये की पड़ी। तो सीधा सीधा हमें क्या पता लग रहा है, पच्चीस रुपये अमाउंट। पश्चिम की ओर दो सौ चालीस रुपये लिखा हुआ था रेट, सैंतीस रुपये बीस पैसे इसका अमाउंट आया। तो कितने की हमें पड़ेगी डिस्काउंट, सैंतीस रुपये मिला है तो तो ये हमें पड़ेगी टू डबल सेवन, दो सौ सतहत्तर रुपये बीस पैसे। आठवां है गुरुत्वाकर्षण की खोज में तीन सौ निन्यानवे रुपये की जो किताब का रेट लिखा हुआ था उसमें छूट कितने की मिली, जो वो किताब हमें पड़ी दो सौ चालीस रुपये पचास पैसे की, वो किताब हमें पड़ेगी थ्री नाइन्टी एट, नहीं बच्चों थ्री नाइन्टी एट नहीं, ये इसमें हमारा जो छूट मिलेगी वो मिलेगी हमें one fifty eight point fifty पैसा, one fifty eight point fifty पैसा। तो ये हमें दो सौ चालीस रुपये पॉइंट फिफ्टी पैसा की पड़ेगी जब इतनी छूट मिलेगी तो। आगे देखें बच्चों, मोहित ने सूची से क्रम संख्या एक, तीन और चार, मतलब एक, तीन, चार और आठ ये किताबें ली, एक, तीन, चार, आठ। तो मोहित ने कितने पैसे खर्च किए, वंशिका ने योग पुस्तक, तो मोहित ने कितने पैसे खर्च किए। तो बच्चों आप देखें, अगर पहली पुस्तक है चौदह रुपये दस पैसे, तीसरी पुस्तक है एक सौ पाँच रुपये साठ पैसे, चौथी पुस्तक है आपकी एट्टी सेवन रुपीज़ ट्वेंटी पैसा, आठवीं पुस्तक है दो सौ चालीस रुपये पचास पैसे। इसको योग करेंगे तो four four seven point forty four आएगा। वो देखते हैं किस तरह। अब देखिए, पहली पुस्तक, दूसरी, तीसरी पुस्तक, चौथी पुस्तक, आठवीं पुस्तक, सबके अमाउंट दे रखे हैं। चौदह रुपये दस पैसे, एक सौ पाँच रुपये साठ पैसे, eighty seven rupees point five twenty पैसा, दो सौ चालीस रुपये पचास पैसे। तो सबका जो टोटल अमाउंट आएगा four four seven point forty rupees amount. ये पहले का आंसर है।
और उससे ऊपर के भी देखें, जो आंसर्स हमने इस तरह माइनस किए हुए हैं। देखिए, पहले का तो दिया हुआ है, दूसरा इस तरह, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, सबको हमने चर्चा करी हुई है। आगे सेकंड क्वेश्चन हम देखें। सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है? वंशिका ने योग पुस्तक खरीदने के लिए पुस्तक विक्रेता विक्रेता को पचास रुपए दिए, अब उसके पास कितने रुपए बचे? योग पुस्तक कितने की है बच्चों? योग पुस्तक देखें, योग पुस्तक कितने की है? चालीस रुपए की। तो कितने रुपए उसके पास बच, पैंतीस रुपए पचास पैसे की। उसने पचास रुपए दिए थे, तो कितने रुपए उसके पास बचेंगे? चौदह रुपए पचास पैसे। अब सेकंड क्वेश्चन पूछ रहा है बी वाला, उसके पास कितने पैसे बचे? चौदह रुपये पचास पैसे। बचे हुए रुपयों में से इस सूची में से कौन सी पुस्तक खरीदी जा सकती है? चौदह रुपये पचास पैसे में से तो सिर्फ यही खरीदी जा सकती है, बुद्धिमान बीरबल, जो कि चौदह रुपये दस पैसे की है। ठीक है बच्चों, तो इधर हम लिख देंगे चौदह रुपये दस पैसे बुद्धिमान बीरबल खरीदी जा सकती है, क्योंकि चौदह रुपये पचास पैसे बचे थे इधर। अब तीसरा है, पुस्तक का नाम धरती गोल है, उसकी चार कॉपी खरीदी, मूल्य कितना बैठेगा? पश्चिम की ओर उसकी सात कॉपीज खरीदी, मूल्य कितना बैठेगा? चलिए देखते हैं। देखिए बच्चों, ये पुस्तक खरीदी है चार कॉपी, ये सात कॉपी, एक सौ पच्चीस रुपये की एक कॉपी थी, तो इंटू फोर करेंगे तो फाइव हंड्रेड आ जाएगा। सात copies two seventy seven point twenty, यानी कि दो सौ सतहत्तर रुपये बीस पैसे की एक थी, तो सात करेंगे इंटू उन्नीस सौ चालीस रुपये चालीस पैसे, तो दो, दोनों को टोटल करेंगे तो कितना आ जाएगा? चौबीस सौ चालीस रुपये चालीस पैसा, ये आंसर आ जाएगा। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि अपने विद्यालय पुस्तकालय से अपनी मनपसंद पुस्तक लीजिए। अब उस पुस्तक के बारे में निम्नलिखित जानकारी पूरी कीजिए। पुस्तक का नाम, प्रकाशन का नाम, मूल्य कितने रुपए था। देखते हैं, चलो आप इसके अलावा कोई भी पुस्तक का नाम लिख सकते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में हमने इसमें लिखा है मेलोडीज तानसेन, पब्लिशर है इसके गुड अर्थ, और कॉस्ट है इक्यावन रुपये नब्बे पैसे। आप इस तरह से यूँ लिख सकते हैं। तो बच्चों, इस प्रकार ये वाली worksheet भी आपकी कंप्लीट होती है। ये हिंदी मीडियम की थी मैथ्स की, इंग्लिश मीडियम की भी मैं बना रहा हूँ, आप उसमें से भी देख लेना। तो आप इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।